15 दिन से हत्या को लेकर रेकी की जा रही थी, ये बड़ी जानकारी निकल कर सामने आई है रेकी करने बालों ने हर मोमेंट की जानकारी दी थी, ये सूतर बता रहे है शूटर्स को सिद्धिकी के पलपल की जानकारी थी बाबा सिद्धिकी क्या कर रहा है कहा जा रहा है किस से मिल रहा है और मैं आपको एक जानकारी और दूँ कि अम्मूमन उनका जो डेली रूटीन होता था अपने बेटे के दफ्तर से, जब जिशान सिद्दिकी के दफ्तर से वो निकलते थे तो अपने पाटी के कारेकर्ताओं से वो मिलते थे और इसी दौरान उन पर गोली बारी की गई अब पुलिस को तीन से ज्जादा आरोपी होने का शक है बड़ी बात यह कि तीन आरोपियों ने बाबा सिद्धिकी पर गोलियां चला थी घटना स्तल पर सिद्धिकी से पहले शूटर्स मौझूद थे और सिद्धिकी के आने का इंतजार कर रहे थे और जैसे ही बाबा सिद्ध की बाहरा है वैसे ही उन पर तावर तोड़ बूल यहां चला दी है तीन हमला पर बताए जाते हैं और खबर है कि पुलिस ने कुछ संदिक्दों को हिरासत मिले लिया है पुलिस की कारवाई को लेकर एक एक जानकारी हम आपको देंगे लेकिन अभी जो सूत्र बता रहे हैं वो ये कि बकाइदा रेकी करवाई गई थी पिछले 15 दिनों से प्लानिंग की जा रही थी बाबा सिद्ध की एक ऐसा नाम जो बॉलिवूर्ट से लेकर सियासत तक में बहुत बड़ी पहचान रखते हैं और आपको उनके